हेलो क्लास थर्ड, आज आप मैथ में स्टडी करेंगे Exercise 8.5। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है आपका, एट द फ्रैक्शन, और यानी यहाँ पे आपको फ्रैक्शन को प्लस करना है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन फोर क्वेश्चन है, four by seven plus one by seven. First question देखिए, तो यहाँ पे देख रहे होंगे आपकी डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है। ईच क्वेश्चन में आप देख रहे होंगे डिनोमिनेटर क्या है, इक्वल है। तो जब डिनोमिनेटर आपका इक्वल होता है तो आप न्यूमरेटर को ओनली ऐड करेंगे, तो फोर वन कितना हो जाएगा, फाइव, और नीचे सेवन, तो आप क्या राइट करेंगे, फाइव बाई सेवन। ऐसे सी वाले को सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, टेन बाई इलेवन। ऐसे ई अगर आप सॉल्व करते तो इलेवन बाई फिफ्टीन, और जब आप जी सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेंटी फाइव। लेकिन ये कैंसिल हो सकता है तो इसीलिए इक्वल टू वन हो गया है। ओके, और यहाँ पे क्वेश्चन बी, डी, एफ और एच हैं, तो यहाँ पे भी क्या है, ऑल क्वेश्चन में आपके डिनोमिनेटर इक्वल हैं, तो आप केवल न्यूमरेटर ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, three one four, four by five write कर दीजिएगा। डी में कितना हो जाएगा, two three five by nine, F में हो जाएगा five three eight by twelve, और ये कैंसिल हो सकता है फोर से। ओके, आप एट बाई ट्वेल्व ही राइट करिएगा, छोड़िए, ठीक है। और यहाँ पे nine by ten. Okay, then next, fill up the blanks to make the following statement true. आपको फिल अप करना है, तो यहाँ देखिए ऑलरेडी फिल है, तो देखिए कैसे हुआ है मैं बता दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए सेवन बाई नाइन और, अ, नाइन है, ये वन अभी आपके पास नहीं है, और यहाँ कितना एट, तो सेवन में आप क्या ऐड करें कि एट हो जाए, तो आप गेस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, वन पता चलेगा, तो आप यहाँ पे वन राइट कर दीजिएगा। ओके, ऐसे यहाँ देखिए सेकंड क्वेश्चन में क्या है, ये तो अभी आप प्रीवियस क्वेश्चन फर्स्ट में कर चुके हैं। यहाँ न्यूमरेटर टू न्यूमरेटर अगर आप ऐड कर देंगे तो थ्री टू आपका फाइव हो जाएगा। Okay, then question number C में यहाँ पे डिनोमिनेटर तो आपका वही राइट किया जाता है, जो दोनों फ्रैक्शन की डिनोमिनेटर जो रहती, रहती है, डिनोमिनेटर को आप नहीं ऐड करते, तो फाइव का फाइव ही यहाँ पे रहेगा। ऐसा नहीं कि फाइव फाइव टेन, न्यूमरेटर केवल आप ऐड करते हैं, टू वन थ्री ऐड करते हैं, नीचे नहीं ऐड करते हैं। ओके, देन डी में यहाँ पे देखिए क्या है, three by twenty, eleven by dash था, फोर्टीन बाई ट्वेंटी, तो यहाँ पे डिनोमिनेटर, देखिए आंसर में कितना है ट्वेंटी, तो यहाँ पे भी आपका कितना आ जाएगा, ट्वेंटी आएगा। देन ई, आप यहाँ पे, अ, डिनोमिनेटर, अ, दोनों में कितना नाइनटीन नाइनटीन था, तो डिनोमिनेटर आप नाइनटीन राइट कर देंगे और न्यूमरेटर को ऐड कर देंगे, इलेवन सिक्स ऐड करेंगे, कितना हो जाएगा आपका सेवनटीन। देन एफ भी क्वेश्चन प्रीवियस जैसा ही है, क्वेश्चन नंबर डी के जैसा, तो यहाँ पे सेवन, अ, डिनोमिनेटर कितना है, आंसर फिफ्टीन, तो यहाँ पे भी सेकंड फ्रैक्शन का भी डिनोमिनेटर कितना होना चाहिए, फिफ्टीन।
नेक्स्ट है आपका एट द फ्रैक्शन। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन है three by seven and two by fourteen, तो ये आपके लेवल का नहीं है, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ देखिए टू को कैंसिल कर देंगे टू बाई फोर्टीन को, तो कितना मिल जाएगा वन बाई सेवन। अब यहाँ पे थ्री और वन कितना हो जाएगा फोर और नीचे कितना सेवन, तो आप राइट कर सकते हैं फोर बाई सेवन। ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या है, वन बाई फोर और फाइव बाई एट। अब यहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो रही होगी, तो आपके लेवल का नहीं है, तो यहाँ देखिए डिनोमिनेटर हम इक्वल कर रहे हैं, कैसे करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ऊपर कितना हो जाएगा टू और नीचे कितना हो गया एट। अब यहाँ फाइव टू कितना हो गया सेवन। ओके, तो थोड़ी सी यहाँ प्रॉब्लम हो सकती है आपको सेवन बाई एट। ऐसे ही थर्ड क्वेश्चन सी नंबर क्या है टू बाई नाइन और फाइव बाई एटीन, तो यहाँ पे भी डिनोमिनेटर को अगर इक्वल करेंगे कर, तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो जब टू से ऊपर भी आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर कितना हो जाएगा फोर, नीचे कितना हो गया एटीन, तो फोर फाइव कितना हो जाएगा नाइन, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा नाइन बाई एटीन। ओके, ऐसे ही वन बाई टू कैंसिल करने के लिए आप छोड़ दीजिए, नाइन बाई एटीन ही आप राइट करिए। क्वेश्चन नंबर डी में क्या है थ्री बाई ट्वेंटी टू और सेवन बाई इलेवन, तो सेकंड फ्रैक्शन में आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर्टीन और यहाँ पे ट्वेंटी टू, तो ये अब फोर्टीन और थ्री कितना हो जाएगा सेवनटीन बाई ट्वेंटी टू। ओके, अभी आपके लेवल के क्वेश्चंस नहीं है तो आप यहीं तक ही करिए, अदर आप के पास ट्यूटर अवेलेबल है तो आप उनसे सीख सकते हैं। इसके लिए पहले आपको एलसीएम वगैरह भी सीखना पड़ता है, ठीक। तो यहाँ मैं सॉल्व कर दिया हूँ, तो आप देखना हो देख सकते हैं, लेकिन अभी आपके लेवल का क्वेश्चंस नहीं है, आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ओके।